सो क्वेश्चन नंबर थ्री है इसमें show how root five can be represented on number line ठीक है? सो, आपको याद होगा इंट्रोडक्शन पार्ट में मैंने बताया था कि हम root five root two root three को हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका है पाइथागोरस थ्योरम ठीक है? पाइथागोरियन थ्योरम क्या होता है यहाँ पे? लिखो root five can be represented by using Pythagoras theorem ठीक है? अब ये पाइथागोरस थ्योरम पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है यहाँ पे लिखो। हाइपरटेन्यूज का स्क्वायर इक्वल्स टू होता है बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। अब आपको ये सो, आ, आ, सोच रहे होंगे कि हाइपरटेन्यूज बेस परपेंडिकुलर क्या होता है तो आपने पढ़ा होगा। अगर हम कोई राइट एंगल ट्रायंगल बना रहे हैं ना जैसे कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है और इसका नाम मैंने लिखा पी क्यू आर ठीक है? सो इसमें ये जो ये लाइन होता है ना आर क्यू इसको हम हाइपरटेन्यूज बोलते हैं और ये जो आर पी है जो राइट एंगल है ठीक है ये है परपेंडिकुलर और ये जो पी क्यू है ये बेस है ठीक है? सो हम रूट फाइव को इसी राइट एंगल ट्रायंगल इसी पाइथागोरियन ट्रिपलेट का यूज़ करके हम इसको पाइथागोरियन ट्रिपलेट बोलते हैं, ठीक है? ये ट्रिपलेट हो गया ना हाइपरटेन्यूज बेस और परपेंडिकुलर इनको यूज़ इनका यूज़ करके हम रूट फाइव को रिप्रेजेंट करेंगे number line पे राइट सो यहाँ पे हाइपरटेन्यूज इक्वल्स टू ये जो स्क्वायर है यहाँ आएगा तो इसको रूट लग जाएगा रूट का बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर ठीक है? अब ये जो रूट फाइव ये दिया है ना, ये हाइपरटेन्यूज है, ठीक है? ये रूट फाइव हाइपरटेन्यूज है तो आप ध्यान दो अगर हाइपरटेन्यूज रूट फाइव है सो हम बेस को क्या लें और परपेंडिकुलर को क्या लें, वो हमें सोचना है। लेट से अगर मैंने हाइपरटेन्यूज रूट फाइव लिखा है सो आप ध्यान दो बेस में ऐसा हम क्या लिखें, अगर मैंने लिखा टू का स्क्वायर प्लस और परपेंडिकुलर लिखा मैंने वन का स्क्वायर, ठीक है? सो टू का स्क्वायर क्या होता है, फोर होता है एंड वन का स्क्वायर वन होता है। सो हमारे पास क्या आ गया यहाँ पे, रूट फाइव आ गया। तो इस तरीके से हम खुद से सोच सकते हैं कि हम ऐसा क्या नंबर लें बेस और परपेंडिकुलर में कि हमारा हाइपरटेन्यूज फाइव हो जाए। सो यहाँ पे हमें मिल गया hypotenuse equals to root five तो दिया ही है, हमें बेस क्या मिल गया, टू मिल गया, टू यूनिट मिल गया एंड जो परपेंडिकुलर है वो हमें वन मिल गया। अब इसी तीनों का यूज करके हम number line पे इस रूट फाइव को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। अब वो देखो इसको कैसे करते हैं। आपको एक number line बनाना है स्केल का यूज करके और वन वन यूनिट का गैप देना है ताकि जो हमारा मेजरमेंट रहे वो बिल्कुल करेक्ट रहे। सो मैं यहाँ पे इस वाले डॉट को यूज करके एक एक यूनिट का गैप दे रही हूँ, आप भी इस तरीके से दे सकते हो, ठीक है। इसी टाइम मार्क कर लो, यहाँ पे हो जाएगा ये।
इससे हमें आसानी रहेगी और वन वन यूनिट का हमें सही से पता रहेगा। सो ये हमारा ज़ीरो हो गया, ये हमारा वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया and four and so on number line इस तरीके से चला जाता है। ये सारे पॉजिटिव नंबर हैं, ठीक है। और देखो यहाँ पे ज़ीरो है और ये वन और ये टू, हमें बेस जो है वो टू यूनिट का लेना है क्योंकि हमारा बेस टू है यहाँ पे। सो, अगर हम यहाँ से यहाँ तक पेंसिल का यूज़ करके अगर मैंने यहाँ से यहाँ तक इसको बेस ले लिया, ठीक है, ये लाइन टेढ़ी हो गई, ये बेस है, तो परपेंडिकुलर हमारा यहाँ बनेगा और परपेंडिकुलर हमारा क्या है, वन यूनिट का है। सो, हम क्या करेंगे, पहले डी का यूज़ करके, क्योंकि मैंने आपको बताया परपेंडिकुलर जो है वो 90 डिग्री का होता है, सो हम इस टू पे रखेंगे इस डी को, ठीक है, और इस 90 डिग्री पे हम मार्क करेंगे। ये 90 डिग्री हो गया और यहाँ पे हम इसको ज्वाइन कर देंगे। इस तरीके से हमने 90 डिग्री का बना दिया है यहाँ पे। और ध्यान रहे यहाँ पे ये टू यूनिट बेस था तो परपेंडिकुलर हमें वन यूनिट का लेना है, तो अगेन हम इस स्केल का यूज़ करके वन यूनिट मार्क कर देंगे। लेट से यहाँ पे ये वन यूनिट हो जाएगा, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक ये वन यूनिट यहाँ पे मार्क कर दिया। सो यहाँ पे लेट से मैंने यहाँ पे नाम दे दिया, इसी का नाम देंगे, ये पी था हमारा, ये क्यू है और ये आर हो जाएगा। सो यहाँ पे ये बेस कितना था हमारा, बेस टू यूनिट का हो गया। आई होप आपको ये क्लियर हो रहा होगा। बेस टू यूनिट का था, परपेंडिकुलर जो हमारा वन यूनिट का है, इसको पी मार्क कर दो, पी से परपेंडिकुलर बी से बेस, जो हमारा हाइपोटेन्यूज होगा वो फाइव आएगा, √5 आएगा, ठीक है। सो हम इसको अब ज्वाइन कर देंगे, ये √5 हमारा क्या आ जाएगा, हाइपोटेन्यूज आ जाएगा। अब ध्यान दो, क्योंकि ये जो है हाइपोटेन्यूज √5 आया है तो हमें number line पे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, उसके लिए आपको एक इसका, इसको क्या बोलते हैं, प्रोटेक्टर का यूज करेंगे। सो यहाँ पे पी पे रखेंगे इसको और आर पे जितना ये रहा है ना, ये एक तरीके से रेडियस है, ठीक है। इस रेडियस से हम जितना जितना है इसी तरीके से हम number line पे मार्क करेंगे, ये आर्क बना देंगे हम, ठीक है। अभी बताती हूँ ये आर्क क्यों बनाएँगे। लेट से अगर मैंने इसको कंप्लीट कर दिया, सॉरी <laughs> ये खिसक गया, हाँ, लेट से मैंने इसको इस सर्कल को कंप्लीट किया, ये पूरा तो नहीं हो रहा बट यहाँ ध्यान दो, ये सर्कल मैंने कंप्लीट किया तो ये तो रेडियस हो, क्योंकि ये सेंटर है तो ये रेडियस हो गया, जितना ये √5 है तो उतना ही तो ये भी रेडियस होगा ना। सो इस तरीके से हमारा √5 यहाँ पे आ रहा है, इसको हम नाम दे देंगे क्या, ये पी क्यू आर था तो मैंने यहाँ पे इसको चलो डी ले लेती हूँ, नहीं तो एस समझ नहीं आएगा, √5 ये डी, क्योंकि ये रेडियस है तो जितना ये होगा इतना ही number line पे। आपको ध्यान होगा सेंटर से कोई भी लाइन अगर हम सरकमफेरेंस पे ड्रॉ करते हैं तो वो इक्वल होता है, तो इसी तरीके से √5 ये था तो ये भी √5 ही हो जाएगा हमारा। सो यहाँ पे हम लिख सकते हैं पी क्यू बराबर होगा यहाँ पे पी डी पी डी के। और पी डी हमने क्या निकाला? रूट फाइव आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कैसे करना है। आपको प्रोटेक्टर का यूज़ करके जितना हाइपोटेन्यूज है उतना ही आर्क यहाँ पे बना देना। ये आर्क ही तो हो गया ना, ये आर्क यहाँ पे जितना इसको क्रॉस करेगा वो हमारा रूट फाइव इसके बराबर हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है हमारा ये रूट फाइव कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वो आपको समझ में आया होगा, ठीक है। एंड वीडियो को प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड हाँ, वीडियो को शेयर भी करना। मिलते हैं हम नेक्स्ट एक्सरसाइज में जहाँ पे मैं रूट, रूट नहीं, जहाँ पे मैं वन पॉइंट थ्री कराऊंगी, ठीक है। Bye bye.